Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, NRA CET से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट आया है। NRA CET, जो भी कैंडिडेट नहीं जानते हैं मैं उनको ब्रीफली बता दूं। NRA means National Recruitment Agency and CET means Common Eligibility Test. National Recruitment Agency अब जो आने वाली जो वैकेंसीज रहेंगी, जो कि रेलवे, एसएससी या आईबीपीएस बैंकिंग सेक्टर में जो वैकेंसीज रहेंगी ग्रुप बी एंड सी की नॉन टेक्निकल, उनके लिए एनआरए के द्वारा सीईटी एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा। इन सभी के अभी जो प्री एग्जाम्स होते थे सेपरेट, अब वो प्री एग्जाम्स नहीं होंगे, उनकी जगह आपको सीईटी देना होगा। कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था बैंकिंग से रिलेटेड, एसबीआई बैंक पीओ से रिलेटेड एंड आईबीपीएस पीओ से रिलेटेड, जिसमें मुझे कमेंट किया गया था कि सीईटी एग्जाम अब हमको यहाँ पर देना होगा या कब से देना होगा। तो जी अब आपको इसमें, क्योंकि इसका आप देख रहे हैं कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट 2022, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट 2022 से स्टार्ट हो जाएगा एंड ये अर्ली 2022 यानी स्टार्टिंग में ही आपको ये देना होगा। नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी के द्वारा जो कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है साल में दो बार कंडक्ट कराया जाएगा, फर्स्ट एंड सेकंड। तो जो फर्स्ट रहेगा वो आपका स्टार्टिंग यानी अर्ली 2022 में आप ले सकते हैं कि अप्रैल तक आपका ये फर्स्ट सीईटी एग्ज़ाम हो जाना चाहिए। एंड जो भी रेलवे, एसएससी या आईबीपीएस की जो अपकमिंग वैकेंसीज हैं 2022 में जो वैकेंसीज आएंगी उनके लिए ये एग्ज़ाम्स होगा। अभी जो जिनके एप्लीकेशंस अप्लाई आपने कर दिए हैं या जो नोटिफिकेशंस रिलीज़ हो गए हैं उनके लिए ये नहीं है। जो अपकमिंग वैकेंसीज रहेंगी उनके लिए 2022 से अब सीईटी एग्ज़ाम जो टेस्ट होगा वो आपको देना होगा। ये पीआईबी की जो ट्विटर अकाउंट है वहाँ पर इसको ट्वीट किया गया है, सो हम देख लेंगे। यहाँ पर आप देख रहे हैं PIB India common eligibility test will be conducted across the country. Across the country ये जो टेस्ट हैं वो कंडक्ट कराए जाएंगे सभी स्टेट्स में, डिस्ट्रिक्ट्स में ये एग्ज़ाम सेंटर्स रखे जाएंगे फ्रॉम अर्ली 2022। 2022 के स्टार्टिंग से ये स्टार्ट हो जाएंगे। सो ये यहाँ पर क्लियर है कि ये जो अपकमिंग वैकेंसीज रहेंगी, जो भी रेलवे या बैंकिंग सेक्टर की जो आईबीपीएस के द्वारा या एसएससी के द्वारा जो आने वाली वैकेंसीज हैं उनका जो एग्ज़ाम होगा वो सीईटी एग्ज़ाम आपको देना होगा इन सभी के लिए। और किसके लिए देना होगा वो मैंने अभी आपको बता दिया है। डिटेल में आप चाहते हैं तो NRA CET पर एक सेपरेट वीडियो अपलोड है, उस पर जाकर के आप उसको विजिट कीजिए, उसमें आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है इसकी वैलिडिटी क्या रहेगी, कितने साल तक ये मान्य रहेगा, ये सब। यहाँ पर आप एक और न्यूज़ यहाँ पर दी गई है, and Ladakh will have two centres at Leh and Kargil. Ladakh में इसके दो सेंटर्स रहेंगे, लेह में एंड कारगिल में। और ये जो डॉक्टर जितेंद्र सिंह है इन्होंने ये ट्वीट किया है और इन्होंने ये बताया है। आप पीआईबी की जो ऑफिशियल साइट यहाँ पर देख रहे हैं P I B dot G O V dot in पर जाकर के प्रेस रिलीज आप देख सकते हैं।
वहाँ पर भी आपको ये प्रेस रिलीज मिल जाएगा और ये न्यूज़ आप वहाँ पर भी देख सकते हैं अगर आप ट्विटर पर नहीं है तो। Okay, so friends, I hope आपको video पसंद आया हो, हेल्पफुल रहा हो। cet exam को लेकर के जो एक्साइटमेंट थी या जो कमेंट आ रहे थे आप सभी के मन में थे, तो अब ये क्लियर है कि 2022 से आपको cet exam देना होगा, तो अभी से आप तैयारी कीजिए। ये जो cet exam है वो 3 लेवल में होगा, 10th, 12th and graduation. तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन है उसके बेस पर आप चूज़ कर सकते हैं एग्ज़ाम और आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। सो, आशा करती हूँ आपको video पसंद आया हो। अगर पसंद आया हो तो video को लाइक कीजिएगा, channel को subscribe और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल ऑप्शन के, अ, ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा, जिससे आपको सारे वीडियोस के notification टाइम से मिलेंगे। Thank you.